नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे END MILLING Operation के बारे में, जो MILLING Operation का एक टाइप है और एक VERTICAL MILLING Operation है और इसे हम VERTICAL MILLING MACHINE पर इसको परफॉर्म किया जाता है। मेनली पर्पस क्या रहता है इस ऑपरेशन को करने का, जब हमें वर्क पीस पर कोई फ्लैट सरफेस बनाना है या फिर फ्लैट सरफेस का पेयर हमें बनाना है तब इस ऑपरेशन को किया जाता है। और इस ऑपरेशन के द्वारा हम हॉरिजॉन्टल सरफेस प्रोड्यूस कर सकते हैं, वर्टिकल प्रोड्यूस कर सकते हैं और इंक्लाइंड सरफेस प्रोड्यूस कर सकते हैं। लेकिन जब हम हॉरिजॉन्टल सरफेस को प्रोड्यूस करते हैं तो उस केस में जो हमारे मिलिंग कटर का जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो हॉरिजॉन्टल होना चाहिए। जब हम वर्टिकल सरफेस प्रोड्यूस करें तो उस केस में जो मिलिंग कटर का एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो वर्टिकल होना चाहिए और इंक्लाइंड के केस में हम axis of rotation milling cutter का वो किसी एंगल पर उसको सेट किया जाता है। और ये जो तीनों चीज़ें हम करते हैं वो हम जो मशीन टेबल का जो टॉप सरफेस है उसके रिस्पेक्ट में इसको किया जाता है। जैसे आप इस डायग्राम को देख पा रहे हैं, यहाँ पर END MILLING CUTTER लगे हुए हैं। ऊपर का पार्ट ये स्पिंडल है जिसमें हम इसको इंसर्ट करते हैं और ये एंड मिल है और एंड मिल के ऊपर के पोर्शन को सेंक कहते हैं जिसे स्पिंडल की नोज में इंसर्ट किया जाता है। और ये जब इसको रोटेशन दी जाती है तो आवश्यकता अनुसार ये एक ही जगह पर हमारा रोटेट करता है। इसको हम अप एंड डाउन कर सकते हैं ताकि हम एक्सियल डेप्थ ऑफ कट को प्रोवाइड कर सकें। और जो वर्क पीस है उसको फीड किया जाता है, हॉरिजॉन्टल भी फीड कर सकते हैं, वर्टिकल भी उसको फीड किया जा सकता है। तो इस प्रकार से हम इसमें वर्किंग करते हैं और END MILLING Operation के द्वारा हम वर्क पीस के ऊपर स्लॉट बना सकते हैं, ग्रूव्स बना सकते हैं, कीवेज बना सकते हैं, डवटेल्स बनाए जा सकते हैं, टी स्लॉट बनाए जा सकते हैं। तो बहुत सारी इसकी एप्लीकेशन रहती हैं। अगर हम इस ऑपरेशन को HORIZONTAL MILLING MACHINE पे करें तो उस केस में हमें जो हमारा END MILLING CUTTER होता है उसको एडेप्टर में उसको इंसर्ट करना पड़ता है। अब बात करते हैं कि इस ऑपरेशन को करने के लिए कौन-कौन से END MILLING CUTTER का हम इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि अगर हम बात करें जो END MILLING CUTTER है वो सॉलिड सर्कुलर कटर होता है एक प्रकार से, और उसकी अलग-अलग वैरायटी होती हैं। जैसे कि एक वैरायटी होती है जिसमें सैंक होता है, दूसरी होती है उसमें सैंक नहीं होता। और ये अपर जो पोर्शन आपको नज़र आ रहा है इसको हम सैंक बोलते हैं और इस पोर्शन पर हमने टीथ को प्रोवाइड किया है। जो सैंक होता है वो टेपर भी हो सकता है और वो स्ट्रेट भी हो सकता है, और उसका डायामीटर तीन एम एम से पचास एम एम के बीच में रहता है। अब बात करते हैं कि मोस्टली जो हम यूज़ करते हैं END MILLING CUTTER वो कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले अगर आप देखते हैं उसमें common type END MILLING CUTTER है, ये आपको नज़र आ रहा है, अलग-अलग डायामीटर में अवेलेबल होते हैं। और इस पे हम देखते हैं तो मल्टीपल टीथ इसमें बने होते हैं। स्मॉल साइज इसका रहता है, तकरीबन ये आठ एम एम डायामीटर तक के ये होते हैं। तो इसका जो फेरी फेरी होता है वहाँ पर ये टीथ बनाए जाते हैं, मल्टीपल टीथ होते हैं। और उसके बाद जो होता है two lipped end milling cutter, जिस पे अगर आप देखें इस पे इसकी जो फेरी फेरी होती है उस पे दो टू टीथ बने होते हैं और टू टीथ इसके पेरीफेरी पे भी हो सकते हैं और जो टू टीथ हैं वो इसके एंड पर भी हो सकते हैं। और ये स्ट्रेट भी हो सकते हैं और हेलिकल भी हो सकते हैं। और जब ये हेलिकल होते हैं तो हेलिकल भी राइट हैंड हो सकते हैं या फिर लेफ्ट हैंड हो सकते हैं। और जो इसमें सैंक होता है वो स्ट्रेट सैंक भी हो सकता है और टेपर सैंक भी हो सकता है। और एक प्रकार से जो two lipped end milling cutter होता है इसका इस्तेमाल हम हैवी कट देने के लिए करते हैं, मोस्टली इसको यूज़ किया जाता है। और जब इसको हम इंसर्ट करते हैं जो वर्क पीस में, बिल्कुल उसी तरह से इंसर्ट किया जा जाता है जैसे ड्रिलिंग मशीन में हम ड्रिल को इंसर्ट करते हैं। उसके बाद इसको लॉन्गिट्यूडनल इसको फेड किया जाता है ताकि हम अपनी आवश्यकता अनुसार ग्रूव को बना सकें, डेप्थ अपने अकॉर्डिंग उसको दे सकें। उसके बाद है shell end milling cutter. Shell end milling cutter अगर आप देखें ये दिखने में साइज़ में बड़ा होता है, पचास एम एम डायमीटर साइज़ इसका हो सकता है, हैवी होता है, इस पर हेलिकल टीथ बने होते हैं जो राइट हैंड भी हो सकते हैं और लेफ्ट हैंड भी हो सकते हैं। और इसमें अलग से एक रिसेस प्रोवाइड की जाती है ताकि हम एक कैप स्क्रू को हम इसमें रिसीव कर सकें। और इसको हम जो सेल एंड मिलिंग कटर होता है इसको होल्ड करने के लिए हम स्टब अर्बर का इस्तेमाल करते हैं, मतलब कि इसको माउंट करने के लिए स्टब अर्बर का इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम टी स्लॉट हमें वर्क पीस में बनाने हैं तो उस केस में T slot end milling cutter का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया MILLING Operation का महत्वपूर्ण टाइप END MILLING Operation. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।